हिंदी साहित्य में सरयू पुस्तक में संकलित आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध शिरीष के फूल की व्याख्या का हम अध्ययन कर रहे थे। आज हम इसी निबंध के आगे के भाग का अध्ययन करेंगे। कालिदास वज़न ठीक से रख सकते थे क्योंकि वे अनासक्त योगी की स्थिर प्रज्ञता और विदग्ध प्रेमी का हृदय पा चुके थे। अनासक्त यानी जो सुख और दुख के भाव में एक जैसा रहे। स्थिर प्रज्ञता यानी अविचलित बुद्धि की दशा। विदग्ध यानी अच्छी तरह से तपा हुआ। कालिदास वज़न ठीक से रख सकते थे क्योंकि वे अनासक्त योगी की स्थिर प्रज्ञता और विदग्ध प्रेमी का हृदय पा चुके थे। कवि होने से क्या होता है? मैं भी छंद बना लेता हूँ, तुक जोड़ लेता हूँ और कालिदास और कालिदास भी छंद बना लेते थे। इसीलिए हम दोनों एक श्रेणी के नहीं हो जाते। पुराने सहृदय ने किसी ऐसे ही दावेदार को फटकारते हुए कहा, वयमपि कवयः कवयः कवयस्ते कालिदास। मैं तो मुग्ध और विस्मय यानी आश्चर्यचकित होकर, मैं तो मुग्ध मुग्ध यानी मोहित, विस्मय विमूढ़ यानी आश्चर्यचकित होकर कालिदास के एक एक श्लोक को देखकर हैरान हो जाता हूँ। यहाँ पर लेखक ने कालिदास के बारे में बताया है कि वे तपे हुए कवि थे, उनकी तुलना मुझसे भी नहीं हो सकती है। उनके लेखक बताते हैं कि उनके एक एक श्लोक को देखकर मैं हैरान हो जाता हूँ। अब इस शिरीष के फूल का एक उदाहरण लीजिए। शकुंतला बहुत सुंदर थी। सुंदर क्या होने से कोई हो जाता है? देखना चाहिए कि कितने सुंदर हृदय से वह सौंदर्य डुबकी लगाकर निकला है। यहाँ पर लेखक बताते हैं कि कालिदास महान कवि इस कारण बन सके कि उनमें एक और अनासक्त योगी की स्थित प्रज्ञता थी, तो दूसरी ओर वे एक तपे हुए, उनका जो हृदय था वह एक तपे हुए प्रेमी का हृदय था, इसीलिए वे अत्यंत सुंदर रचनाएँ रच सके।
यहाँ पर लेखक एक उदाहरण के द्वारा स्पष्ट करना चाहता है कि अब शिरीष के फूल का ही एक उदाहरण ले लीजिए। कालिदास के नाटक की जो नायिका है शकुंतला, वह बहुत सुंदर थी, लेकिन उसकी सुंदरता अकारण ही सुंदर नहीं थी। देखने की बात तो यह है कि उस सौंदर्य की रचना करने वाले का हृदय कितना सुंदर है। सुंदर क्या होने से कोई होता है, देखना चाहिए कि कितने सुंदर हृदय से वह सौंदर्य डुबकी लगाकर निकला है। यानी शकुंतला सुंदर थी, लेकिन उसकी सुंदरता का चित्रण करने वाले कालिदास ने अपने हृदय के समस्त सुंदर मनोभावों की सहायता से शकुंतला की सुंदरता का वर्णन किया है। शकुंतला कालिदास के हृदय से निकली थी। लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो शकुंतला की सुंदरता का जो चित्रण कालिदास ने किया था, वह कालिदास ने अपने हृदय के समस्त सुंदर मनोभावों की सहायता से किया था। विधाता की ओर से कोई कापण्य नहीं था, कापण्य ने कंजूसी नहीं थी। दूसरी ओर ईश्वर ने उसे सुंदरता देने में कोई कंजूसी नहीं दिखाई थी, कवि की ओर से भी नहीं। उसे कवि की ओर से जो सौंदर्य प्रदान किया गया था, यानी कवि ने भी उसके सौंदर्य के चित्रण में कोई कमी नहीं रहने दी। विधाता ने भी उसके सौंदर्य में कोई कमी नहीं रखी थी, कोई कंजूसी नहीं की थी उनका चित्रण करने में। ईश्वर ने भी चित्रण करने में कोई कंजूसी नहीं की और दूसरी ओर कवि ने भी शकुंतला का चित्रण करने में कोई कमी नहीं रहने दी। राजा दुष्यंत भी अच्छे प्रेमी, अच्छे भले प्रेमी थे। उन्होंने शकुंतला का एक चित्र बनाया था, लेकिन रह रह कर उनका मन खींच उठता था, उहूं, कहीं न कहीं कुछ छूट गया है। राजा दुष्यंत भी एक गंभीर प्रेमी थे। उन्होंने शकुंतला का एक चित्र बनाया था, किंतु उनको लगता था कि चित्र में वह कुछ बनाना भूल गए हैं। रह रह कर उनका जो मन है वह खींच उठता था। बड़ी देर के बाद समझ में आया कि शकुंतला के दोनों कानों में उस शिरीष के पुष्प को देना भूल गए।
बाद में जब उन्होंने विचार किया तो उन्हें ध्यान आया कि शकुंतला के दोनों कानों में शिरीष के फूल के कर्ण फूल बनाना भूल गए। यहाँ पर लेखक ने बताया है कि शकुंतला तपोवन की कन्या थी, वन में रहने वाली कन्या थी और वहाँ वह शिरीष के फूल से बने आभूषण के रूप में सुसज्जित रहा करती थी। तो यहाँ पर कवि ने इसी बात का उल्लेख किया है। जिसके केसर गंड स्थल तक लटके हुए थे और रह गया शरद चंद्र चंद्र की किरणों के समान समान कोमल और शुभ्र मृणाल का हार। शुभ्र ने सफ़ेद। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जो शिरीष के फूल, कर्ण फूल पहनाना भूल गए थे, जिसके केसर जैसे पीले तंतु उसके गालों तक लटके हुए थे। किसके? शकुंतला के। वह उसके गले में शरद पूर्णिमा के चंद्रमा की किरणों के समान कोमल और श्वेत कमल नाल का हार पहनाना भी भूल गए थे। तो यहाँ पर लेखक ने शकुंतला के इस सौंदर्य के चित्रण से कवि की सौंदर्य, गहन सौंदर्य खोजी दृष्टि का परिचय मिलता है। आगे देखिए। कालिदास सौंदर्य के बाह्य आवरण को भेद कर उसके भीतर तक पहुँच सकते थे। दुख हो कि सुख हो, वे अपना भाव रस उस अनासक्त कृषिवल कृषिवल यानी किसान की भांति खींच लेते थे। अब यहाँ पर लेखक ने कालिदास के अनासक्ति भावना के कारण ही कालिदास को एक श्रेष्ठ कवि बताया है। लेखक बताते हैं कि कालिदास एक श्रेष्ठ कवि थे। वे सौंदर्य के चितेरे थे, सौंदर्य का वर्णन करने में निपुण थे। वह उस सौंदर्य के बाहरी स्वरूप के पीछे छिपे आंतरिक स्वरूप को भी देखने में सक्षम थे। यानी बाह्य सौंदर्य का वर्णन करने में तो सक्षम थे ही, लेकिन आंतरिक सौंदर्य को का वर्णन करने में भी समर्थ थे। सुख हो या दुख हो के प्रति तटस्थ भाव अपनाते हुए उसके भीतर स्थित भाव को इस प्रकार बाहर निकाल देते थे जिस प्रकार की कोई किसान निचोड़े हुए गन्ने से भी रस निकाल लेता है।
है ना? यहाँ पर निर्दलित अने निचोड़ा हुआ, इक्षुदंड अने गन्ने का रस, निर्दलित इक्षुदंड अने गन, निचोड़े हुए गन्ने के रस से भी जिस प्रकार किसान रस निकाल लेता है, उसी प्रकार कवि भी तटस्थ भाव से उसके भीतर के सौंदर्य को निकालने में सक्षम थे। कालिदास महान थे क्योंकि वे अनासक्त रह सकते थे। लेखक बताते हैं कि कालिदास एक महान कवि थे और सांसारिक सुख दुख से विरक्त तथा अप्रभावित होने के कारण वे महान कवि बन सके। कुछ इस श्रेणी के अनासक्त आधुनिक हिंदी के कवि सुमित्रानंदन पंत में भी है। लेखक आगे बताते हैं कि कुछ इसी तरह का स्तर अर्थात अनासक्त का भाव हिंदी के कवि सुमित्रानंदन पंत में भी मिलता है। एक जगह उन्होंने लिखा, सॉरी, कविवर रविंद्रनाथ रविंद्रनाथ में भी यह अनासक्ति थी। लेखक बताते हैं कि कवि श्रेष्ठ रविंद्रनाथ ठाकुर में भी यह अनासक्ति का भाव विद्यमान था। एक स्थान पर एक जगह उन्होंने लिखा कि राजोद्यान का सिंह द्वार कितना ही अब अभ्रभेदी क्यों न हो, उसकी शिल्पकला कितनी ही सुंदर क्यों न हो, वह यह नहीं कहता है कि हम में ही आकर सारा रास्ता समाप्त हो गया है। एक स्थान पर कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है कि किसी राजसी उद्यान का सौंदर्य उसके गगनचुंबी प्रमुख द्वार में नहीं है, न ही उसके सुंदर शिल्प में शामिल है। उसके सौंदर्य की सीमा वहाँ तक नहीं है। असल गंतव्य स्थान उसके अतिक्रमण करने के बाद ही है। असली सौंदर्य तो उस विशाल भव्य द्वार को पार करने के पश्चात ही देखने को मिलता है। यही बताना उसका कर्तव्य है। फूल हो या पेड़, वह अपने आप में समाप्त नहीं है। वह किसी अन्य वस्तु को दिखाने के लिए उठी हुई उंगली का एक इशारा है। यानी कहने का तात्पर्य है कि बाह्य सौंदर्य ही सब कुछ नहीं है, असली सौंदर्य तो आंतरिक होता है। यानी बाह्य सौंदर्य को भेद कर ही भीतरी सौंदर्य को देखा जा सकता है और ऐसा कार्य अनासक्ति भावना वाला कवि ही कर पाता है।
आगे देखिए, शिरीष तरु सचमुच पक्के अवधूत की भांति मेरे मन में ऐसी तरंगे जगा देता है जो ऊपर की ओर उठती रहती है। यहाँ पर लेखक बताना चाहते हैं कि जीवन का जो सच्चा सुख है, वह अविचलित रहने से ही प्राप्त होता है और यह गुण जिसको होता है उसे अवधूत कहते हैं। तो यहाँ पर लेखक बताना चाहते हैं कि जो शिरीष का जो वृक्ष है, वह लेखक को एक पक्के अवधूत की भांति दिखाई देता है और उसमें सच्चे आनंद की लहरें पैदा करता है, जो ऊपर की ओर उठती रहती है। कहने का तात्पर्य है, जब व्यक्ति के मन में सुख दुख के प्रति समान भाव उत्पन्न होता है तो उसका आनंद अंतहीन होता है। उसी तरह लेखक को शिरीष का जो वृक्ष है, वह अवधूत की भांति दिखाई देता है। इस चिलकती धूप में इतना सरस वह कैसे बना रहता है? इतनी तेज चिलचिलाती हुई धूप में भी शिरीष का वृक्ष कैसे हरा भरा रहता है, फूलों से लदा हुआ रहता है। क्या ये बाह्य परिवर्तन, धूप, वर्षा, आंधी, लू लू अपने आप में सत्य नहीं है? लेखक सोचते हैं कि प्रकृति के जो बाहरी परिवर्तन हैं, तेज धूप, तेज वर्षा, आंधी, लू आदि क्या प्रभावहीन है? क्या इनका इस पर प्रभाव नहीं पड़ता है? किंतु शिरीष इनसे अप्रभावित रह पाता है, क्योंकि लेखक का मानना है कि उसके भीतर एक अवधूत का मन है, एक संन्यासी का मन है। वह सुख और दुख हर परिस्थिति में एक जैसा बना रहता है। हमारे देश के ऊपर भी मार काट, अग्निदाह, लूटपाट, खून खच्चर का बवंडर बह गया है। लेखक बताते हैं कि हमारे देश में भी भारत की स्वाधीनता यानी भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भीषण दंगे हुए, मार काट हुई, खून खराबा हुआ और दंगों का भीषण तूफान बह गया जो देश को हिला गया। उसके भीतर भी क्या स्थिर रहा जा सकता था? लेखक सोचते हैं, क्या ऐसे अवसर पर भी कोई अविचलित रह सकता है? लेखक कहते हैं, शिरीष रह सकता है, यानी शिरीष जैसा अवधूत रह सकता है।
अपने देश का एक बूढ़ा रह सका था। लेखक बताते हैं कि अवधूत की मनः स्थिति वाले अपने देश के नेता महात्मा गांधी दंगों से विचलित नहीं हुए थे। क्यों मेरा मन पूछता है कि ऐसा क्यों संभव हुआ? क्योंकि शिरीष भी अवधूत है। लेखक जानना चाहता है कि ऐसा कैसे संभव हो सका। वह स्वयं ही उत्तर देता है, तब ऐसा इस कारण संभव हुआ क्योंकि गांधी जी भी संसार के राग द्वेष से परे थे। जिस प्रकार की शिरीष वायुमंडल से शिरीष वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल, इतना कठोर हो सका था, मैं जब जब शिरीष की ओर देखता हूँ तब तक हूक उठती है, हाय वह अवधूत आज कहाँ है। शिरीष वायुमंडल से अपना रस खींचता है और इतना कोमल, इतना कठोर रह पाता है। उसी प्रकार गांधी जी भी सुख दुख के राग द्वेष के प्रति ऐसा कर सके हैं। लेखक बताते हैं कि शिरीष वृक्ष को देखकर देखकर लेखक को महात्मा गांधी की याद आती है और उनके हृदय में एक टीस, एक वेदना उत्पन्न होती है और उनका बार बार मन पूछता है कि आज गांधी जैसे संयत मन वाले, संयमित मन वाले लोग देश में क्यों नहीं हैं। ये हुआ आचार्य हजारी प्रसाद द्वारा रचित निबंध शिरीष के फूल। यहाँ पर लेखक ने गांधी जी को स्थित प्रज्ञता वाला व्यक्ति माना है और शिरीष के वृक्ष को भी लेखक ने संयम मन वाला, संयमित वृक्ष माना है, यानी जीवन की हर परिस्थिति में एक जैसा रहने वाला, सुख दुख से अप्रभावित रहने वाला। अब इसके क्वेश्चन देखिए। लघुत्तरात्मक क्वेश्चन में आपको लेखक ने शिरीष के फूल को काल जयी अवधूत की तरह क्यों बताया है? लेखक के अनुसार कवि के लिए कौन कौन से गुण आवश्यक हैं? इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें निबंधात्मक प्रश्न महत्वपूर्ण है। जैसे शिरीष के फूल ललित निबंध के माध्यम से द्विवेदी द्विवेदी जी ने क्या संदेश दिया है अपने शब्दों में लिखिए। ललित निबंध के स्वरूप को ध्यान में रखते हुए शिरीष के फूल निबंध की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए।
लेखक के अनुसार कोमल और कठोर दोनों भाव किस प्रकार गांधी जी के व्यक्तित्व की विशेषता बन गए। फिर लास्ट वाला, सुनता कौन है? महाकाल देवता सपा सब कोड़े चला रहे हैं, जीर्ण और दुर्बल झड़ रहे हैं, जिनमें प्राण कण थोड़ा भी ऊर्ध्वमुखी है, वे टिक पाते हैं। द्विवेदी जी के इस कथन में क्या संकेत नहीं थे, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।